नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं PPA 24 न्यूज़। दर्शकों, मैं बता दूं, आज मैं खड़ा हूं seed science and technology चन्द्रशेखर आजाद विश्वविद्यालय द्वारा नई नई टेक्नोलॉजी ईजाद की जाती है इरिगेशन और खेती के लिए, फार्मिंग के लिए। उसी के विषय में आज मैं यहाँ आया था। आज हम प्रोफेसर से बात करेंगे, डॉक्टर सी एल मौर्य जी से, और जानेंगे गेहूं की खेती में क्या टेक्नोलॉजी अपनाई गई है जो देश विदेश में उसका नाम हो रहा है। आइए चलते हैं। दर्शकों, ये फसल जो देख रहे हैं ये चन्द्रशेखर आज़ाद कृषि विश्वविद्यालय की न्यू टेक्नोलॉजी का एक नमूना है। आइए हमारे साथ डॉक्टर साहब सी एल मौर्य जी हैं, उनसे पूछते हैं इस फसल के बारे में जो पहली बार निजात की गई है। हाँ डॉक्टर साहब, क्या बताएंगे इसके बारे में सर?
आ, मैं किसान भाइयों को ये बताना चाहता हूँ कि हमारा विश्वविद्यालय जो है तकरीबन दस हज़ार कुंटल बीज विभिन्न फसल प्रजातियों का प्रतिवर्ष पैदा करके किसानों को वितरित करता है, जिससे इस क्षेत्र के किसान अत्यंत ही लाभान्वित होते हैं तथा अपनी आय बढ़ाने में उनको मदद मिलती है।
जी सर।
विश्वविद्यालय अनाज की फसलें, दलहनी फसलें और तिलहनी फसलों का बीज उत्पादन कर रहा है।
जी।
जो आप ये फसल देख रहे हैं ये गेहूं की फसल है और ये 2018 में विकसित की गई है।
हम्म। हम्म।
यह फसल कम पानी वाली फसल है, कम पानी वाली प्रजाति है।
जी जी।
इस प्रजाति को के तेरह सत्रह के नाम से जाना जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर किसान भाइयों ये बहुत ही कम पानी का साधन उपलब्ध है तो इस प्रजाति को अवश्य उगाएं। एक पानी देने पर इस प्रजाति का उत्पादन 25 से 30 कुंटल होता है। अगर दो पानी आपके पास उपलब्ध है तो इसका उत्पादन 35 से 45 कुंटल तक भी हो सकता है। तीन तथा चार पानी में इसका उत्पादन 60 कुंटल तक प्राप्त किया गया है। और मैं ये बताना चाहूँगा, जैसा कि मैंने बताया ये पिछले साल ही विकसित की गई है। इस प्रजाति का बीज इस विश्वविद्यालय ने देश के विभिन्न सात राज्यों को वितरित किया है। वो मध्य प्रदेश हैं, छत्तीसगढ़ हैं, झारखंड हैं, बिहार हैं, राजस्थान हैं, महाराष्ट्र हैं। बीज ले जाने के बाद वहाँ के किसानों का हमारे पास फ़ोन आया कि साहब आपकी प्रजाति तो इतनी अच्छी है कि इसमें बहुत बढ़िया उत्पादन हो रहा है।
हाँ जी, हाँ। हाँ हाँ।
और उन्होंने मेहनत करके जो ये प्रजाति निकाली है, क्रेडिट उनको जाता है, विश्वविद्यालय को क्रेडिट जाता है, इस प्रजाति को विकसित करने वाले वैज्ञानिकों को जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
मैं निदेशक बीज एवं प्रक्षेत्र की हैसियत से उन प्रजातियों का बीज उत्पादन कर किसानों को मुहैया कराता हूँ।
हम्म। हम्म। जी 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल।
जी।
तो, तो ये थे मौर्य साहब जिन्होंने बहुत ही अच्छी जानकारी दी है। ये हमारे देख रहे हैं हमारे ये पीछे सर कि किस तरह से यहाँ फार्मिंग करी जाती है और नए नए टेक्नोलॉजी ईजाद करी जाती है। कैमरामैन संतोष पांडे के साथ मैं राजेश मिश्रा, PPA 24 news, कानपुर, चन्द्रशेखर आज़ाद विश्वविद्यालय। धन्यवाद।